हरिद्वारे कुशावर्ते नीलके फिल्ल पर्वते स्नानत्वा कनखले तीर्थे पुनर्जन्म न विद्यते। कनखल तीर्थ ब्रह्मापुत्र राजा दक्ष प्रजापति की कर्म व तपोभूमि है। यह माता सती की जन्मभूमि व महादेव की ससुराल भी है। इस वीडियो में आप कनखल तीर्थ करेंगे। नमस्ते दोस्तों, Travel with Raj Laxmi में आपका स्वागत है। अगर आप हरिद्वार गए हैं तो मैं कहूँगी आप कनखल का तीर्थ भी करके ज़रूर आएँ। और कनखल जाने का आज मैं पूरा डिटेल आपको बताऊंगी कि कैसे कहां से आपको जाना है, कितने रुपए खर्च होंगे और पूरा कनखल दर्शन कराऊंगी। अभी मैं जहां खड़ी हूं इस जगह को बोलते हैं शिव मूर्ति चौक और यहीं से कनखल जाने का आपको शेयरिंग ई रिक्शा मिल जाएगा।
भैया कनखल का कितना लेंगे? तीस रुपए सवारी।
शिव मूर्ति चौक से आपको तीस रुपए में ई रिक्शा एक आदमी को पड़ेगा और वो रिक्शा फटाफट से अगर दो चार लोग मिल जाते हैं तो फटाफट से आगे बढ़ा देते हैं। तो याद रखिए आपको शिव मूर्ति चौक जाना है और वहाँ से ई रिक्शा करना है। और ये जो आप हाईवे देख रहे हैं ये दिल्ली से हरिद्वार आने वाला हाईवे है। यहीं से क्रॉस होके निकलता है कनखल के लिए। लगभग दस से पंद्रह मिनट बाद हम पहुंच जाएंगे कनखल। और ये जो आप गेट देख रहे हैं ये है श्री दक्षेश्वर महादेव मंदिर। और आपको गेट पे ही प्रसाद मिल जाएगा चढ़ाने के लिए, फूल मालाएं मिल जाएंगी, आप वहाँ से लेके मंदिर में आगे बढ़ सकते हैं। अगर आप अपने पर्सनल कार से आए हैं तो भी आपको यहाँ पे पार्किंग मिल जाती है, काफ़ी स्पेसियस है तो गाड़ी कहीं भी आप खड़ी कर सकते हैं। सामने आप देख रहे हैं कि आपको दक्षेश्वर टेम्पल दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। चारों तरफ इन्वायरमेंट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। चारों तरफ पेंटिंग की गई हुई है और मंदिर पूरा नहीं प्रॉपर खुला है, छोटा वाला गेट है और उसी से हमें अंदर जाना होता है।
सबसे पहले जानते हैं कि कनखल का अर्थ क्या होता है। कनखल अर्थात एक खल। एक खल का मतलब यहाँ पे है पाप से मुक्ति। अब आगे बढ़ते हैं। जो ये मंदिर है वो दक्ष प्रजापति का है और दक्ष प्रजापति कौन है ये मैं आपको अब बताती हूँ। आज मैं आप लोगों को लेके आई हूँ एक पौराणिक नगरी कनखल में, जहाँ शिव पुराण के अनुसार यह नगरी कभी राजा दक्ष प्रजापति की राजधानी हुआ करती थी। यह प्राचीन नगरी हरिद्वार से दक्षिण दिशा में स्थित है। यह स्थान कभी प्रजापति दक्ष की राजधानी हुआ करता था। प्रजापति दक्ष तब ब्रह्मांड के अधिपति थे और उन्हीं के आदेश पर अन्य प्रजापति अपना शासन चलाते थे।
प्रजापति दक्ष इतने वीर और पराक्रमी थे कि उस समय उनकी मर्जी के बिना कुछ भी संभव नहीं हो पाता था, परंतु मान सम्मान, ऐश्वर्य और सत्ता ने उनके स्वभाव में अभिमान का जहर घोल दिया। उनका घमंड दिनों दिन बढ़ता ही गया और एक दिन उन्होंने अहंकार के नशे में भगवान शंकर का ही अपमान कर दिया। एक बार नहीं, कई बार राजा दक्ष ने अपमान के बीज बोए, लेकिन एक बार तो हद ही हो गया जब उन्होंने अपनी राजधानी कनखल में एक विशाल यज्ञ का आयोजन किया। पुराणों में लिखी गई विवरण के अनुसार वैसा विशाल यज्ञ ना कभी पहले हुआ था और ना ही बाद में कभी हो पाया। उस विशाल यज्ञ में सभी प्रजापति, महर्षि, मुनि, ऋषि, देवता, गंधर्व और अन्य महत्वपूर्ण लोगों को आमंत्रित किया गया था, परंतु प्रजापति दक्ष ने महादेव शिव को छोड़ के सभी छोटे बड़े प्राणियों को इसमें शामिल होने के लिए आमंत्रित किया था। लेकिन उस विशाल यज्ञ में माता सती बिना आमंत्रित किए हुए पहुंच गई और वहां पे प्रजापति दक्ष ने उनके पति यानी महादेव का घोर अपमान किया, जिसे माता सती सहन नहीं कर पाई उन अपमानों को, और उसी पे उसी हवन कुंड में अपने शरीर का त्याग कर दिया। उसके बाद जैसे ही भगवान शिव को ये बात पता चली, भगवान शिव को क्रोध सातवें आसमान पे हो गया और महादेव रौद्र रूप धारण करके महाराज दक्ष का शीर्ष उतार दिया और संपूर्ण यज्ञ का विध्वंस कर दिया। तत्पश्चात सभी देवी देवताओं द्वारा पूजा अर्चन करने के बाद भगवान शिव शांत हुए और दक्ष प्रजापति को बकरे का शीर्ष लगाकर उनका उद्धार किया। ये जो कुंड आप देख रहे हैं ये सती कुंड है। यहीं पे माता सती ने अपने शरीर का त्याग किया था। कनखल वो जगह भी है जहाँ पे सृष्टि का पहला पानी ग्रहण संस्कार हुआ था, जब महादेव और सती ने शिव शक्ति के रूप में एक दूसरे का आवरण किया था। यहीं से विवाह प्रथा का शुभारंभ हुआ था। कनखल में आने वाले लोग अगर यहाँ पे स्नान करते हैं तो हरिवंश पुराण के अनुसार कहा जाता है कि गंगा स्नान यहाँ पे करने से दोबारा आपका पुनर्जन्म नहीं होता है।
और यहाँ पे दक्षेश्वर टेंपल के बाद भी बहुत सारे छोटे-छोटे मंदिर हैं, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। चारों तरफ आपको शिव जी का, महादेव का मंदिर देखने को मिलेगा। साथ में ही आपको अगल-बगल में बहुत सारे मंदिर के दर्शन कराऊंगी। अगर आप कनखल आए हैं तो बहुत कम लोग जानते हैं कि यहाँ पे और बहुत सारे मंदिर हैं जिसे हमें देखना चाहिए। तो वीडियो आप मेरे आने वाले सारे वीडियो देखें, आपको हर एक वीडियो में अलग टेंपल में दिखाऊंगी और अलग वहाँ की जो कथा है वो मैं आपको बताऊंगी। ये संपूर्ण दर्शन रहा दक्षेश्वर टेम्पल यानी कनखल महादेव का ससुराल का। माता सती का यह जन्मभूमि है और राजा प्रजापति दक्ष की कर्म व तपोभूमि रही है ये भूमि। कनखल में और बहुत सारे ऐसे शिव मंदिर हैं जिनको बहुत कम लोग जानते हैं, जैसे यहाँ पे दरिद्र भंजन और दुख भंजन ये दो मंदिर हैं जो कनखल दक्षिणेश्वर टेम्पल के अगल बगल है, लेकिन वहाँ पे बहुत कम लोग जा पाते हैं। उस मंदिर के भी मैं दर्शन कराऊंगी आपको, लेकिन आने वाले वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है और लोग स्किप कर जाते हैं, इसलिए मैं अलग-अलग टेम्पल का छोटा-छोटा वीडियो आपको दिखाती रहूँगी। तो पूरी वीडियो आप देखें और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। यहाँ पे आपको राम जी के भी मंदिर मिलेंगे और साथ में हनुमान जी का भी मंदिर देखने को मिलता है, तो उनके भी मैं आपको दर्शन करा देती हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और आपका प्यार भी मेरे को मिलता रहता है। कमेंट करके भी बताएं कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और आगे से आगे ये बहुत वीडियो शेयर करें ताकि और लोगों को भी दक्षिणेश्वर टेम्पल की, कनखल मंदिर का पूरा ज्ञान हो। और यहाँ पे जो माँ गंगा बहती हैं उनकी भी मैं आपको दर्शन करा देती हूँ। कहा जाता है कि यहाँ पे जो लोग स्नान कर लेते हैं ना, उनका पुनर्जन्म नहीं होता है, तो एक बार यहाँ पे स्नान जरूर करें। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।